ये कहानी है भारत के एक ऐसे उपक्रम की जिसका वर्णन सदै भी कारखानों की जननी के रूप में हुआ है एवं जिसने राष्ट के आत्मनर्भर बनने के मार्थ को प्रशस्त किया है विश्व में प्राध्योगी के क्षेत्र में निरंतर अग्रणी हो रहे राष्ट के विकास तथा एक धुड़ बुनियात की आवशक्ता को जिसने सदै भी साकार किया है वो है भारी अभियंतर मेगम निमिटिड राष्ट के निर्माण है तू मशीनों के निर्माण में कारे रथ एक नए भारत के निर्माण की ओर बीते छे दशकों से चल रही हमारी इस यात्रा में हम निरंतर भारत की विकास यात्रा के अभिन अंग रहे है स्वदेशी शोद एवं विकास के साथ साथ उत्पादन के द्वारा हमने मेकिन इंडिया की पहल को मूत रूप दिया है हमने इसपाद, खनन, विद्योट, रेलवेट, परमानो, अंतरिक्ष अनुसंधान, रक्षा और राष्ट्र के रणनीते कारिक्ष शेत्रों में एक अमिट छाप छोड़ी है उपकारण डिजाइन, अभियांत्र की और ओद्योगिक उत्पादन में दक्षिता के साथ साथ हमने उत्पादन की अनूठी प्रक्रियाओं को भी विकसित किया है राची में 21 लाग वर्ग मीटर के क्षेत्र में फैले HEC कैंपस में फांडरी फोर्ज प्लांट, हेवी मशीन बिल्डिंग प्लांट, हेवी मशीन टूल्स प्लांट और प्राजिक्ट डिविशिन स्थित है HEC को विशिष्ट गुणवत्ता वाले उत्पादों, फ्रणानियों और सेवाओं के लिए आईसो मानकों से मानिता प्राप्थ है फांडरी फोर्ज प्लांट यानि FFP भारत में स्थित सबसे बड़े फांडरी और फोर्जिंग केंद्रों में सेख है स्कोडा चेक गणराज्य के सहयोग से स्थापित ये प्लांट भारी कास्टिंग और फोर्जिंग का उत्पादन करता है तथा अपने विशिष्ट मेटलर्जिकल विकास के लिए जाना चाता है हईसी प्लांट में 130 टन की सिंगल कास्टिंग या इंगट को ढालने की क्षमता है फोर्जिंग के लिए प्लांट में 6000 और 2650 टन की क्षमता के हाइट्रॉनिक प्रेस के साथ साथ छोटी क्षमता वाली प्रेस भी उपलब्द है हीट प्रीट्मिंट की सुविधाओं में लो फ्रीक्वेंसी इंडाक्शन हार्टनिंग, नाइट्राइडिंग भट्टी और इलेक्ट्रिक पिट भट्टी शामिल है हईसी के पास अपनी क्याप्टिव ऑक्सिजन, एसेटिलीन और उत्पादक गैस संयत्र भी है प्लांट में NABL द्वारा मानित अप्राप एक प्रयोक्षाला भी उपलब्ध है इसकी द्वारा इन हाउस की मिटेरियल की संब्रचना की चाज की जा सकती है और मिटेरियल की गुणवत्ता पर नियंद्रण भी रखा जा सकता है फाउंडरी और फॉजिंग के अलावा प्लांट में सहायक इकाया भी उपलब्ध है इसमें पैटन शॉप, मोल्डिंग और फैटलिंग शॉप शामिल है हेवी मशीन बिल्डिंग प्लांट यानी HMBP ततकालीन सोवियत संग के सह्योग से स्थापित किया गया था यहाँ विशिष्ट मशीन टूल से इवं हेवी डूटी जॉब के संचालन के लिए सभी उपकरण उपलब्ध है यहाँ प्लांट HEC द्वारा निर्धारत गुणवत्ता संबंधी सभी मांदंडों का कड़ाई से पालन करते हुए भारी मशीनरी और उपकरणों का निर्मान करता है HMBP में विभिन कार्यशालाई उपलब्ध है सभी कार्यशालाऊं में असेंबली विभाग है जहां ग्राहकों की साइट पर भेजनी से पहले मशीनों का नियंतरित संकलित परिक्षण किया जाता है यह विशिष्ट मशीनिंग सुविधाओं से लेस है जिसकी द्वारा हमारी क्षमताओं का निरंतर विकास हुआ है यहां प्लेट बेंडिंग, शीरिंग और प्लेनिंग के लिए फाब्रिकेशन सुविधाई भियुपलब्ध है HMBP में एक विशाल भंडारन स्थल है नेलवे साइडिंग की सुविधा भी है हेवी मशीन टूल्स प्लांट याने HMTP, HEC का एक और गौरवानवित प्लांट है चेक गणराज्य के स्कोडा के सहयोग से स्थापिद HMTP, हेवी मशीन टूल्स का निर्मान करता है जो कोर्क शेत्रों के साथ साथ रणनीतिक शेत्रों को भी अपनी सेवाई प्रदान करता है HMTP की प्रमुक मशीनी सुविधाव में ऐसे उपकरण है, जो नाकिवल तकनीकी रूप से उन्नत हैं बलकि उपकरणों की विभिन्ड डिजाइन, परिमान और क्षमता की व्यापकता को भी पूरा करता है HEC का एक प्रोजेक्ट डिविजन भी है, जो अवधार्ना और डिजाइन से लेकर निश्पादन तक टर्न की प्रोजेक्ट्स को क्रियान विद करता है आज प्रोजेक्ट डिविजन कोईला और अयस्क हैंडलिंग प्लांट और कोईला वाशिरी को स्थापित करने का कारे करता है विभाग में एक तक्नीकी टीम कारेरत है, जिसमें अनुभवी डिजाइनर, टिक्नलोजिस्ट और निपोन इरेक्षिन और कमिशनिंग इंजिनियर शामिल है HEC में अनुसंधान एवं उत्पाद विकास विभाग है, जो प्रतेक प्लांट के लिए सेवा प्रदान करता है इस विभाग को योग्या और समर्पित टेक्नोक्राट की एक टीम संचालत करती है जो और द्योगिक उत्पादन के लिए डिजाइन इवं कारेविधी के मूल्यांगन का कारे समहालती है भारत में डिजाइन और अभियांत्रिकी के विकास को बनाई रखने के लिए यह विभाग नवीनतम कैज सॉफ्टवेर से लैस है राश्टर के विकास में योगदान देते हुए हमने अपने उत्पादों को लगातार विस्तारित किया है खनन की क्षेत्र में हमने 2,60,000 टन से अधिक के उपकरणों की आपूर्ती की है इन उपकरणों में शामल है 5 घन मीटर बकिट क्षमता की विद्योत रोब शोवल, 24 घन मीटर बकिट क्षमता और 96 मीटर की बूम लंबाई वाली वौकिंग ड्राग लाइन और क्राशर की विस्त्रिश शिंखला इसपात क्षेत्र में H.E.C. ने बुकारों और वायजाक में एकत्रित इसपात संयत्रों की स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान दिया है हमने भिलाई, रावर क्यला और दुर्गापूर इसपात संयत्रों के विस्तार में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है उपलब कराए गए अन्य उपकरणों में शामिल है भारत के रक्षक शेत्र के लिए HEC सदैव ही स्वदेशी करण की आवश्यक्ताओं को पून करने में एक अग्रणी कार खाना रहा है भारतिय सेना के युद्ध टैंकों के लिए हम विभिन उपकरणों की आपूर्ती करते हैं और साथ ही भारतिय नौ सेना के युद्ध पोतों के लिए भी हम विभिन उपकरणों का उत्पादन और आपूर्ती करते हैं HEC आयात प्रतिस्थापन में तेजी से आ रहे नवीन परिवर्तनों को सम्मिलत करने ही तो निरंतर प्रयासरत है। पर्मानु क्षेतर में HEC ने पर्मानु दबाव बोद अर्थाद न्यूकलिय प्रेशर वेसल के लिए अल्ट्रा क्लीन स्टील द्वारा विशेश फॉर्जिंग का सफलता पूर्वग निर्मान किया है। अल्ट्रा क्लीन स्टील को रासायनिक्स और रचना के बारीक नियंद्रण के साथ साथ विकसित किया जाता है। अपनी इस क्षमता के साथ हमने रणीतनेक अनुप्रयोगों के लिए महत्वपूर्ण आपूर्थी की है। ये धातु कर्मक्षेत्र के ऐसे मील के बथर हैं जिन्होंने भारत को अपनी उत्पादन प्षमता के लिए अगली कतार में खड़ा कर दिया है। HEC ने राष्ट्र के महत्वकांग्षी अंतरेक्ष कारिक्रमों में भी महत्पूर्ण योगदान दिया है। HEC ने इस रोज श्री हरी कोटा में द्वितिय लॉंच पैड पर्योजना के दौरान, मोबाइल लॉंच पैड, टावर क्रेन, होरिजॉंटल स्लाइडिंग डोर और अंतरेक्ष वाहन निर्माण भवन के लिए फोल्डिंग प्लाटफॉर्म के विनिर्माण में भी भागित हमारी इस सफल यात्रा की कहानी को हमारी द्वारा अरजित विशिष्ट उपलवध्यों की अपर्मित सूची द्वारा जाना जा सकता है। हमारी यह यात्रा लंबी रही है और इस दौरान हमें विविद पुरसकारों से अलंकरित कर मानिता प्रदान की गई है। भिन उद्योगों के लिए जो कुछ भी किया है। उसमें हमारी सबसे बड़ी उपलब भी एक प्रेड़ा स्त्रोध बन उभर कराने में है। प्रेड़ा करन और स्वास्थे जाकरुकता पैदा करने के लिए पड़ोसी गाउं का दौरा करते हैं। एक ऐसी टीम जो प्रतिबत है, धुड़ है तथा अपने राष्ट्र, अपने ग्राहकों और अपने देश्वासियों के प्रति समर्पिद है। हम हैं भारी अभियंत्रण मेगम निविटेद। राष्ट्र के निर्माण हे तू, मशीनों के निर्माण में कारे रत। छ़ी है रही हैं कि लिए हैं